अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत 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 ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो से आप लोग के हाथ में डायरेक्ट पाँच नंबर आ जाने वाला है, आप लोगों के मुट्ठी में पाँच नंबर आ जाने वाला है। क्योंकि आप लोग के एग्ज़ाम में हर साल ख़त लिखने को आता है उर्दू में, जो कि पाँच नंबर का पूछा जाता है। पाँच नंबर का आता है ख़त लिखने के लिए। अब किसी के पास भी बोल सकता है ख़त लिखने के लिए, अपने वालिद साहब के पास ख़त लिखिए जिसमें पाँच सौ रुपये की मांग की गई हो किताब ख़रीदने के लिए, या फिर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ देता है कि अपने भाई के पास ख़त लिखिए जिसमें मांग की गई हो तीस हज़ार रुपये लैपटॉप ख़रीदने के लिए, अपने पिताजी के पास ख़त लिखिए जिसमें छुट्टी गुजारने के लिए, गर्मी की छुट्टी गुजारने के लिए आप अपने दोस्त के यहाँ जाना चाहते हैं तो इजाज़त लीजिए, परमिशन लीजिए उस ख़त में। मतलब किसी के पास भी बोल सकता है ख़त लिखने के लिए और किसी भी मुद्दे पर, लैपटॉप खरीदने के लिए, फिर पैसा मांगने के लिए, फिर गर्मी की छुट्टी गुजारने के लिए इजाज़त यानी कि परमिशन लेने के लिए किसी के पास भी और किसी भी मुद्दे पर ख़त लिखने के लिए बोल सकता है। तो क्या है तरीका लिखने का? हालांकि मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ ख़त लिखना पिछले सेशन में, लेकिन आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि हमें फिर से बता दीजिए ख़त लिखने का, तो इसीलिए 2023 का न्यू और लेटेस्ट तरीका लेकर आ गई हूँ। अगर आप लोगों का एग्ज़ाम 2023 में होने वाला है तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है। 2023 का नया और लेटेस्ट और 100% सही तरीका बताने वाली हूँ ख़त लिखने का उर्दू में। अगर आप लोग इस तरीके से ख़त लिखेंगे, जो तरीका मैं आप लोग को बताऊंगी जो कि 100% सही तरीका है, अगर इस तरीके से आप लोग ख़त लिखेंगे ना एग्ज़ाम में, तो जो एग्ज़ामिनर होता है कॉपी चेक करता है, आपके लिखे हुए ख़त को देखकर ही डायरेक्ट पाँच नंबर दे देगा। सोचिए, मज़ा आ गया ना सुनकर, डायरेक्ट आप लोग के मुट्ठी में पाँच नंबर आ जाने वाला है। ठीक है, तो चलिए समझते हैं। मुझे आशा है कि इस वीडियो को अंत तक देख लेने के बाद आप लोगों के माइंड में एक परसेंट भी डाउट, एक परसेंट भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा, सारा डाउट हंड्रेड परसेंट आउट हो जाने वाला है खुतूत निगारी से रिलेटेड। देखिए, ख़त को इंग्लिश में कहा जाता है लेटर और हिंदी में कहा जाता है पत्र या फिर चिट्ठी, जो कि आप लोग जानते हैं। लेकिन ख़त लिखने को, जब ख़त लिखा जाता है ना, तो ख़त लिखने को कहा जाता है खुतूत निगारी उर्दू में, खुतूत निगारी। और खुतूत निगारी को ही इंग्लिश में कहते हैं हम लोग लेटर राइटिंग और हिंदी में पत्र लेखन। तो आज हम लोग खुतूत निगारी यानी कि लेटर राइटिंग का हंड्रेड परसेंट सही तरीका सीखने वाले हैं उर्दू में। ठीक है, तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन यानी कि घंटी को दबा लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा और चारों तरफ शेयर करना नहीं भूलना है, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो देखिए, चाहे आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, अपने वालिद साहब के पास यानी कि अपने अब्बू के पास, या फिर अपने अम्मी के पास, या फिर बड़े भाई या फिर छोटे भाई, अपनी बहन या फिर दोस्त, किसी के पास भी क्यों ना ख़त लिख रहे हो, आप लोग को दिखाई दे रहा होगा कि मैं बोर्ड पर उर्दू में लिख दी हूँ, दो कलर के मार्कर से लिखी हूँ, एक ब्लैक और एक ब्लू। दिखाई दे रहा होगा ना आप लोगों को? ठीक, तो जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये हर ख़त में लिखा जाता है, चाहे आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, किसी के पास भी चिट्ठी क्यों ना लिख रहे हो, हर ख़त में लिखा जाता है, जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ उर्दू के सेंटेंसेस को। चाहे आप पिताजी के पास ख़त लिखिए या फिर अपनी माँ या बड़ी बहन, किसी भी मुद्दे पर आप क्यों ना ख़त लिख रहे हो, लैपटॉप मंगाने के लिए, गर्मी की छुट्टी की इजाज़त लेने के लिए, पैसे मांगने के लिए, किसी भी मुद्दे पर या फिर किसी के पास भी क्यों ना ख़त लिख रहे हो, ये जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ये हर ख़त में रहता है। और ये जो ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ये मुद्दा चेंज होने पर चेंज होते रहता है। ठीक है, अब चलिए मैं समझा देती हूँ। सबसे पहले आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, मान लीजिए कि आप अपने वालिद साहब के पास ख़त लिख रहे हो और मैं भी अपने वालिद साहब के पास ख़त लिख रही हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को पेज के दाएं तरफ चले जाना है। आप लोगों का जो नोटबुक है पेज, उसके दाएं तरफ चले जाना है, और उर्दू तो दाएँ तरफ से ही लिखा जाता है। ठीक है, दाएँ तरफ जाने के बाद आप लोगों को सबसे पहले लिखना है इम्तहानी मरकज़। इम्तिहानी मरकज़ लिखने के बाद, जैसा कि मैं यहाँ पर चिन्ह दे दी हूँ, बिल्कुल इसी तरह आप लोगों को लिखना है। इम्तिहानी मरकज़ क्यों लिखेंगे? क्योंकि आप लोग एग्ज़ाम में बैठ कर ये पत्र लिख रहे हैं, ख़त लिख रहे हैं, तो इम्तिहानी मरकज़ लिखना ज़रूरी होता है, क्योंकि आप इम्तिहान दे रहे हैं ना, तो इम्तिहानी मरकज़ लिखेंगे। और अगर आप लोग सच में किसी के पास ख़त लिख रहे हैं उर्दू में, इस टेक्नोलॉजी के ज़माने में, तब तो इम्तिहानी मरकज़ लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर लिखना है आप लोगों को शहर, और शहर लिखकर डैश दे देना है, लेकिन शहर का नाम नहीं लिखना है। अगर आप लोग एग्ज़ाम में बैठकर लिख रहे हैं तो शहर का नाम नहीं लिखना है। शहर के जगह आप लोग अलिफ बे जीम या फिर A B A B A B दे सकते हैं, ठीक है, लेकिन रियल शहर का नाम नहीं लिखा जाता है। अब बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि पूछते हैं कि शहर का नाम नहीं लिखेंगे तो नंबर तो नहीं कटेगा ना, या फिर शहर क्यों नहीं लिखा जाता है, शहर का नाम हम लिख सकते हैं कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर आप दोनों लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग शहर का नाम लिख देते हैं तो ज़्यादा चांसेस है कि आप लोग का नंबर कट जाए। तो क्या ज़रूरी है रिस्क लेना, आप लोग शहर का नाम ना लिखें, डायरेक्ट शहर के नाम की जगह अलिफ बे जीम लिख दीजिए, हो गया बात ख़त्म। और फिर उसके नीचे चले आना है, एक लाइन नीचे, और लिखना है डेट आप लोगों को तेरह बारह और दो हज़ार बाईस, जैसे कि मैं लिख दी हूँ। यहाँ से आप लोगों को एक नंबर मिल जाता है। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि ख़त लिखने पर कैसे पाँच नंबर मिलता है। देखिए जो एग्जामिनर होता है ना, कॉपी चेक करने वाला, वो सबसे पहले तो यहाँ से एक नंबर देता है, देखता है कि शहर डेट वगैरह डाले है कि नहीं, तो एक नंबर यहाँ से मिल जाएगा। फिर देखता है कि जिसके पास आप लोग ख़त लिखे हैं उसका नाम एहतराम से लिए हैं कि नहीं, तो यहाँ से आप लोग को एक नंबर, तो एक नंबर एक नंबर दो नंबर हो गया। उसके बाद से सलाम व आदाब किए हैं कि नहीं, तो यहाँ से एक नंबर मिलता है, तीन नंबर। और फिर आपकी स्टार्टिंग कैसी है ख़त की, और फिर जिस मुद्दे पर आप लोग ख़त लिखे हैं उस पर अच्छे से जिक्र किए हैं कि नहीं, चर्चा किए हैं कि नहीं, ये देखता है। तो यहाँ से आप लोगों को एक नंबर मिल जाता है। तो एक दो तीन चार, और लास्ट में ख़त्म आप लोग कैसे किए हैं, ये हो गया एक नंबर पाँच। तो इस तरह आप लोग को पाँच नंबर मिलता है। बस यही तो एग्जामिनर देखता है, और इसी तरह आप लोग को पाँच नंबर मिलता है। तो इसी चीज़ का आप लोग को ध्यान में रखना है। तो हम लोग यहाँ पर थे, इम्तिहानी मरकज़ लिख लेने के बाद शहर का नाम नहीं लिखना है, क्योंकि आप लोग एग्ज़ाम में बैठ कर लिख रहे हैं ख़त, तो शहर के जगह आप लोग अलिफ बेजिम डाल देंगे, शहर का नाम नहीं लिखेंगे, और उसके बाद से डेट। तो यहाँ से आप लोग को एक नंबर मिल गया।
अब देखिए, जिसके पास आप लोग ख़त लिख रहे हैं उनका नाम एहतराम से लेना है आप लोगों को। जैसे कि मैं अपने वालिद, अपने पिताजी के पास ख़त लिखी हूँ तो देखिए क्या लिखी हूँ, मोहतरम अब्बा जान, और फिर ये जो एक्सक्लेमेशन मार्क जो डाली हूँ ना, ये देना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मोहतरम अब्बा जान और फिर ये एक्सक्लेमेशन मार्क लिख देना है, ठीक है, डाल देना है। अब आप जिसके पास भी ख़त लिख रहे हैं उसका नाम लिख दीजिए एहतराम से। मान लीजिए आप लोग अम्मी के पास लिख रहे हैं तो मोहतरमा अम्मी जान, मोहतरम नहीं, मोहतरमा अम्मी जान। अगर अपने पिताजी के पास तो मोहतरम अब्बा जान, भाई के पास तो मोहतरम भाई जान, ठीक है। तो इस तरह आप लोगों को यहाँ पर एहतराम से नाम लेना है और एक्सक्लेमेशन डाल देना है, एक्सक्लेमेशन मार्क। और फिर तो यहाँ से तो आप लोग को एक नंबर मिल जाएगा, तो एक एक दो हो गया। अब आदाब आदाब व सलाम कीजिए फटाफट। तो अस्सलाम वालेकुम जैसे कि मैं लिख दी हूँ, इसी तरह आप लोग को लिखना है। जिस तरह मैं लिखी हूँ अस्सलाम वालेकुम और फिर एक्सक्लेमेशन मार्क, बिल्कुल इसी तरह आप लोग को लिखना है, ठीक है। मैं आप लोग को पहले ही बता दी कि जो जो ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये हर ख़त में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, सभी ख़त में रहता है। तो अस्सलाम वालेकुम ये हर ख़त में रहेगा और ये एक्सक्लेमेशन मार्क, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम आदाब कर लिए। अब आ जाइए यहाँ पर, स्टार्ट कीजिए अब ख़त लिखने की। उम्मीद है कि आप सभी लोग बखैर व आफ़ियत होंगे, मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ठीक हूँ। ये जो एक लाइन है ब्लैक कलर से मैं लिखी हूँ, ये हर ख़त में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, अपने अम्मी अब्बू, बड़े भाई, छोटे भाई, दोस्त, किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, ये शुरुआत का लाइन याद कर लीजिए, ये हर ख़त में रहेगा। उम्मीद है कि आप सभी लोग बखैर व आफ़ियत होंगे, मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ठीक हूँ। ये हर ख़त में लिखना है आप लोगों को, यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखिए, ये जो मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ, इतना लंबा चौड़ा आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, ये टॉपिक चेंज होने पर यानी कि मुद्दा चेंज होने पर बदलते रहता है, चेंज होते रहता है। जैसे कि ये मैं ख़त लिखी थी अपने अब्बू जान के पास, अपने वालिद, अपने पिताजी के पास इजाज़त मांगने के लिए, परमिशन मांगने के लिए कि मैं गर्मी की छुट्टी बिताने के लिए अपने दोस्त यानी कि अपने फ्रेंड के यहाँ जाना चाहती हूँ, तो प्लीज़ आप हमको इजाज़त दें, परमिशन दें। तो ये ख़त लिखने का मुद्दा क्या था? अपने वालिद से परमिशन मांगना, इजाज़त मांगना। तो आप लोगों के ख़त लिखने का मुद्दा कोई और हो सकता है। आप लोगों को एग्ज़ाम में मान लीजिए पूछ दिया कि अपने भाई के पास ख़त लिखिए जिसमें आ, जिस ख़त में तीस हज़ार रुपये की मांग की गई हो लैपटॉप ख़रीदने के लिए, ठीक है। तो आप लोग के आप लोगों का ख़त लिखने का मुद्दा कोई और हो सकता है। तो वही बात ये बताना चाह रही हूँ कि ये जो ब्लू कलर के मार्कर से मैं लिखी हूँ ना, ये मुद्दा चेंज होने पर चेंज होगा। अब मेरा मुद्दा ये था ख़त लिखने का कि मैं अपने वालिद से इजाज़त मांगूँ। तो देखिए कितने सिंपल और साधारण लफ्ज़ों का यूज़ की हूँ और कितना सुंदर तरीके से मैं लिखी हूँ। ज़रा पढ़िए, अनुमान लगाइए कि किस तरह लिखा जाता है। स्कूल में गर्मी की तातील दो तीन रोज़ के बाद हो जाएगी। स्कूल में गर्मी की तातील यानी कि स्कूल में गर्मी की छुट्टी जो है ना, वो दो तीन दिन के बाद मिल जाएगी। मैं चाह रही थी कि अपने दोस्त सलीमा के यहाँ कोलकाता जाऊँ, जब छुट्टी मिल जाएगी तो मैं चाह रही थी कि अपने दोस्त सलीमा, भले ही मेरी दोस्त कोई सलीमा है नहीं, बट ये यहाँ पर आप लोगों को दिखाने के लिए कि कैसे लिखा जाता है, समझाने के लिए लिख दी हूँ, ठीक है।
तो मैं चाह रही थी कि अपनी दोस्त सलीमा के यहाँ कोलकाता जाऊँ। मैं अभी तक कोलकाता शहर नहीं देखी हूँ, मेरी सहेली जा रही है, इसलिए मुझे तो कोई तकलीफ़ नहीं होगी। गर्मी की छुट्टी गुजारने का यह अच्छा मौका है, इसलिए आप कोलकाता जाने के लिए इजाज़त मतलूब करें। देखिए कितना आसान, कितना सिंपल और कितना सुंदर लग रहा है। इसी तरह आप लोगों को लिखना है। एक बार फिर से पढ़ दे रही हूँ। स्कूल में गर्मी की तातील दो तीन रोज़ के बाद हो जाएगी, यानी कि स्कूल में गर्मी की छुट्टी दो तीन दिन में हो जाएगी। मैं चाह रही थी कि अपने दोस्त सलीमा के यहाँ कोलकाता जाऊँ, मैं अभी तक कोलकाता शहर नहीं देखी हूँ, मेरी सहेली जा रही है, इसलिए मुझे तो कोई तकलीफ़ नहीं होगी। गर्मी की छुट्टी गुजारने के लिए अच्छा मौका है, इसलिए आप कोलकाता जाने के लिए इजाज़त मतलूब करें। तो देखिए कितना सिंपल सा लफ्ज़ों का यूज़ करके मैं कितना सुंदर तरीके से लिख दी हूँ। तो इसी तरह आप लोगों को भी लिखना है। अब टॉपिक आप लोगों का जो कोई भी हो, अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से लिखते हैं। आप लोग के एग्ज़ाम में पूछ दिया कि अपने अम्मी जान के पास ख़त लिखिए जिसमें आप अपनी तबीयत के बारे में बता रहे हो, ज़िक्र किए हों, ठीक। तो आप क्या करेंगे, शुरुआत में इसी तरह रहेगा, बस ये मोहतरम अब्बा जान की जगह मोहतरमा अम्मी जान लिख देंगे, अस्सलाम वालेकुम, ये इसी तरह रहेगा, शुरुआत का ये इसी तरह रहेगा, बस ये जो है ना यहाँ पर ये सब हट जाएगा। अब आप लोग का टॉपिक ये है कि अपनी तबीयत के बारे में बताना है ख़त में, ठीक है। तो अब आप अपनी अम्मी को बता दीजिए कि आप कैसे हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये जो ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये आपके सोच पर डिपेंड करता है, आप पर डिपेंड करता है कि आप कैसे लिख रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को अच्छे शब्दों का, अच्छे लफ्ज़ों का यूज़ करना है और अच्छे तरीके से अपने बातों का जिक्र करना है, अपने बातों को रखना है ख़त में। और उसके बाद से लास्ट में आप लोगों को ये ज़रूरी है लिखना, घर वालों के सभी लोगों को मेरा सलाम और बच्चों को दुआएं खैर, इसको भी याद कर लीजिए। ये लास्ट में आप लोगों को लिखना ज़रूरी है। घर वालों के सभी लोगों को मेरा सलाम और बच्चों को दुआएं खैर, ये हर ख़त में रहेगा, हर लेटर में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी किसी भी मुद्दे पर क्यों ना ख़त लिख रहे हो, ये हर ख़त में रहता है। लास्ट में ये बोलना ज़रूरी होता है, घर वालों के सभी लोगों को मेरा सलाम कर दीजिए और बच्चों को दुआएं खैर, बच्चों को दुआएं, ठीक। तो यहाँ पर समझ में आ गया। अब लास्ट में आप लोगों को आ जाना है पेज के बाएं तरफ, नीचे पेज के बाएं तरफ आ गए तो बाएं तरफ आकर लिखना है आपकी बेटी। अगर वालिद के पास ख़त लिखा गया है तो आपकी बेटी, मैं फ़ीमेल हूँ ना, अपनी वालिद की बेटी हूँ तो आपकी बेटी लिख दी हूँ। अगर आप लोग मेल हैं, अपने वालिद के बेटे हैं, लड़के हैं, तो आप लिखिएगा आपका बेटा, या फिर आप लोग फर्मा बरदार भी लगा सकते हैं, आपका फर्मा बरदार बेटा। तो यहाँ पर लास्ट में लिखना ज़रूरी होता है। वालिद के पास लिखे हैं तो आपका, आपकी बेटी या फिर आपका बेटा। अम्मी के पास लिखे हैं मोहतरमा अम्मी जान, तो आपकी बेटी या फिर आपका बेटा। अगर भाई के पास लिखे हैं मोहतरम भाई जान, तो आपको क्या करना है यहाँ पर आपका प्यारा भाई या फिर आपकी प्यारी बहन। अगर आप लड़की हैं तो आपकी प्यारी बहन और लड़का है तो आपका प्यारा भाई, ठीक है। तो इस तरह लास्ट में आप लोग को एंड करना है। दोस्त के पास लिखे हैं ख़त तो तुम्हारा प्यारा दोस्त या फिर तुम्हारी प्यारी सहेली, इस तरह आप लोग को लास्ट में लिखना है। और नीचे नाम नहीं लिखना है, नाम के जगह आप लोग को अलिफ बे जीम डाल देना है या फिर ए बी एक्स वाई डाल देना है, ठीक है। नाम नहीं डालना है क्योंकि मैं आप लोग को बता रही हूँ ना, नंबर कटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। अगर नाम लिख देंगे तो नंबर कट सकता है, तो रिस्क नहीं लीजिए, नाम मत लिखिए, नाम की जगह अलिफ बे जीम डाल दीजिएगा। तो आई थिंक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि लास्ट में कैसे लिखा जाता है। आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि लास्ट में एंड कैसे करना है, ख़त्म कैसे करना है। अब मान लीजिए किसी अनजान आदमी के पास आप लोग ख़त लिखें जिसको आप लोग जानते भी नहीं हैं, तो लास्ट में आप लोग ख़त्म कैसे करेंगे, क्या लिखेंगे जिसको आप नहीं जानते, जिससे आपका कोई रिश्ता ही नहीं है। तो उस वक्त आप लोग को लिखना रहता है, लिख सकते हैं आपका मुखलिस, ठीक है, आपका मुखलिस, और नीचे नाम नहीं लिखना है, अलिफ बे जीम। मतलब अगर इस तरह आप लोग को एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया अनजान आदमी के पास खत लिखने के लिए, तब आपका मुखलिस लिखकर नीचे नाम वगैरह नहीं लिखना है, ठीक। तो इस तरह लास्ट में आप लोग ख़त्म करेंगे, एक नंबर यहाँ से मिल जाएगा। तो एक दो तीन चार और पाँच, ये चलाया टोटल पाँच नंबर आपके मुट्ठी में। ये है हंड्रेड परसेंट सही तरीका उर्दू में ख़त लिखने। 2023 का न्यू और लेटेस्ट तरीका मैं आप लोग को बता दी। अगर इसी तरीके से आप लोग अपने एग्ज़ाम में ख़त लिखते हैं ना, तो ये मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आप लोगों को पूरा का पूरा नंबर मिलने वाला है। पाँच नंबर में एक परसेंट की भी कमी नहीं आएगी। जो एग्जामिनर है ना, आपके लिखे हुए ख़त को देखते के साथ ही डायरेक्ट पाँच नंबर दे देने वाला है। आई थिंक आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज हम लोग खतूत निगारी यानी कि लेटर राइटिंग सीखें। कोई भी कंफ्यूजन हो खतूत निगारी से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई, खत लिखने का तरीका बताई, समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक करें और चारों तरफ शेयर कर दें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।